हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इससे अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। अब सोक्यो जो मॉम के पास से निकलने के बाद स्योंग्यो से मिलने के लिए पहुंच गई थी और स्योंग्यो भी उसे देखकर खुश होता है। तो उसे कहने लगता है कि मैं काफी मेहनत से काम कर रहा हूँ, तो चलो मुझे प्यार दो। ये भी उसे प्यार करने लगती है कि तुम बहुत हार्ड वर्क कर रहे हो। अभी दोनों साथ में जाने लगते हैं तो वह कहता है कि तुम मॉम के घर में क्या कर रही थी, तो वो बताती है कि मॉम को साउथ पोल में काम मिल चुका है, अब वो वहाँ पर जाकर काम करेगी। अब इसने तो ये बात इसे बता दी थी, बस दानों को ये बात नहीं पता थी। और इधर स्योंग्यो की मॉम दिखाई जाती है नेक्स्ट मॉर्निंग, जो खाना बनाने का सामान वगैरह लेकर आई हुई थी और सोक्यो की मॉम जो उनके घर पर आई होती है देखकर कहने लगती है कि आज तुम क्या करने वाली, तो वह कहती है कि तुमसे बोला नहीं था कि तुम मुझे खाना बनाना सिखाओगे, तुमने कहा था कि हाँ मैं तुम्हें सिखा दूंगी। उसकी ये बात सुनकर कहती है कि क्या तुम सच में सीरियस थी, तो वह कहती है कि हाँ मैं सच में सीरियस थी, चलो मुझे खाना बनाना सिखाओ। इस चीज को क्या करते हैं, तो वो बताती है कि पहले इसको पानी में काफी टाइम भिगो कर रखते हैं और फिर बॉयल राइस वाली मशीन में ही बॉयल करना होता है। ये कहकर बॉयल राइस वाली मशीन में रख देते और देखने लगते हैं तो कुछ भी नहीं कर रही होती, मशीन को चला नहीं रही होती। तो कहती है कि मशीन को चलाओ भी, तो अब वो मशीन को चलाने लगती है पर मशीन तो उसे चलानी नहीं आती, कभी उसने चलाई नहीं थी। उसको सर से पीछे की तरफ धक्का देती है कि तुम पीछे हट जाओ मैं ही चला देती हूँ, और पूछती है कि तुम्हें ये क्या मशीन भी चलानी नहीं आती, क्या पहली बार यूज कर रही हो? तो कहती है कि मैं बिल्कुल ब्रांड न्यू लेकर आई हूँ, इसलिए बस मुझे अभी इसके फंक्शंस नहीं पता। अब दूसरी चीज जब काटने लगती है तो वो भी बहुत डर डर के काट रही होती है। ये देखकर उसको साइड में करती और दिखाने लगती है कि पहले हाफ करते और फिर कट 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 करते जाते हैं। देखो मैं तुम्हारी तरफ देख रही हूँ पर फिर भी कट कर रही हूँ, मुझे देखने की भी जरूरत नहीं है। ये देखकर सोच रही होती है कि जब मैं तुम्हें इंग्लिश सिखाऊंगी ना तब मैं तुम्हें बताऊंगी, क्योंकि वो कहती है कि मैं इंग्लिश के बदले में तुम्हें ये सिखाऊंगी और अपनी इंग्लिश की अकेडमी फी भी दूंगी सीखने की। अब इंग्लिश सीखने की बारी आ जाती है तो ये भी बुक्स पकड़ कर बैठी होती है, देखकर बुक्स बंद करवा देती है और कहती है कि बुक्स लेने की या बुक्स को पढ़ने की जरूरत नहीं है, बल्कि इंग्लिश को वैसे ही सीखा जाता है। मैं तुमसे कुछ क्वेश्चन करूंगी और वो क्वेश्चन तुम्हें बताऊंगी भी कि किस तरह इंग्लिश में बोलना और उसका आंसर भी बताऊंगी। वो पूछती है कि आज तुम दोपहर में क्या करने वाली, तो कहती है कि मैं ग्रोसरी करने के लिए जाऊंगी मार्केट में शॉपिंग करने के लिए सब्जी वगैरह की। तो जो उसने क्वेश्चन किया था उसकी इंग्लिश भी बताने लगते हैं और सिखाने लगती है, यहाँ तक कि उनसे तो इंग्लिश के वर्ड भी बोले नहीं जा रहे होते। कहती है कि काफी टाइम पहले बोले थे ना तो इसलिए बोले नहीं जा रहे। और फिर जो उसने वापस से आंसर दिया था उसकी भी इंग्लिश बता दी और वो भी बोलना सिखाने लगती है। जबकि इन दोनों के हस्बैंड दिखाए जाते हैं जो सोक्यो वाले घर पर होते हैं। एक पेयर एक घर में बैठा था तो दूसरा पेयर दूसरे घर में बैठा था। इस बार स्योंग्यो के डैडी ड्रिंक करने के लिए ड्रिंक की बोतल लेकर आते हैं और साथ में कैमरा भी लेकर आते हैं। वो तो ड्रिंक की बोतल देखकर ही खुश हो रहे होते हैं, बट कैमरा देखकर कहते हैं कि ये ज्यादा हो गया। तो कहते हैं कि तुम्हें फोटोग्राफी करना सीखना था ना, तो कैमरा नहीं होगा तो कैसे सीखोगे, इसलिए मैं तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ। तो वो thank you कहकर गिफ्ट को एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब दोनों ने काफी ज्यादा ड्रिंक कर ली थी, फुल बोतल ही खत्म कर ली थी। अब पिक बनाना स्योंग्यो के डैड सिखा रहे होते हैं और ड्रंक होने की हालत में उनसे तो ठीक से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा होता, पर फिर भी पोज बना बना कर दे रहे होते हैं और वो उनकी पिक बना बना कर उन्हें दिखा रहे होते हैं कि ठीक बनाना, पर वो कहते हैं कि नहीं इस एंगल से बनाओ, इस एंगल से बनाओ, बल्कि नीचे से बनाओ, लेटे जाओ, उसके ऊपर ही बैठ जाते हैं। और इधर दानो दिखा जाता है जो बेल होने पर डोर ओपन करने के लिए आता है और उसे पता होता है कि मॉम आई होगी। मॉम उसके लिए गिफ्ट लेकर आई थी और कहने लगती है कि तुम्हें कैसे पता था कि मैं ही आई होंगी, तो कहते हैं कि हमारे घर पर कोई भी नहीं आता तुम्हारे सिवा, इसलिए मुझे पता था कि तुम ही आई होगी। अब दोनों अंदर आ जाते और अंदर आकर वो पूछने लगता है कि इस बॉक्स में क्या है, तो वह कहती है कि मैंने तुमसे बोला था ना कि मैं तुम्हें एक चीज गिफ्ट दूंगी। जब वो बॉक्स ओपन करता है तो उसके अंदर एक टी शर्ट होती है। तो वो बहुत ही ज्यादा क्यूट तरीके से कहती है कि देखो मैं तुम्हारे लिए शर्ट लेकर आई, मैंने तुम्हें बोला था। तो वो उसकी बात से हंसने लगता है और शर्ट को लेकर इनमें थोड़ी बहुत बात होने लगती है कि मैं वैसे अपनी पहली वाली शर्ट्स में भी अच्छा लगता। तो वो कहती है कि हाँ, बट फ्लैट वाली शर्ट में ज्यादा अच्छे लगते थे, बल्कि मेरा फर्स्ट लव तो स्पाइडरमैन था। तो वो कहते हैं कि तुम्हारा तो हल्क, आयरन मैन, थॉर और कैप्टन भी फेवरेट होंगे ना, मतलब मेरा लिस्ट में नाम काफी नीचे है, मुझे काफी लोगों को कम्पीट करना होगा, मुझे नहीं लगता कि मैं कर पाऊंगा। तो कहने लगती है कि नहीं, उनमें से मड फ्लैट तो मेरा फेवरेट है, चलो देखो ना शर्ट। वो जैसे अपनी शर्ट उठाता है तो नीचे एक और शर्ट होती है, तो उस शर्ट को देखकर कहता है कि क्या तुम कपल शर्ट लेकर आई हो? तो वह कहती है कि हाँ हाफ तुम ठीक हो, हाफ तुम ठीक नहीं हो, चलो इस शर्ट को भी उठाओ। वो वाली शर्ट को उठाता है तो उसके नीचे योंदो की शर्ट होती है, तो वो योंदो की शर्ट अपने साथ लगाकर दिखाने लगती है कि ये मैं उसके लिए भी लेकर आई हूँ, और फिर मॉम की भी दिखाती है कि मैं मॉम के लिए भी लेकर आई हूँ, ये हमारी फैमिली शर्ट्स हैं। तो उसका ये वाला गिफ्ट देकर कहता है कि मैं भी तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आई हूँ। ये कहकर साइड से बैग्स उठाकर उसके सामने रखता है, तो वो देखकर कहने लगती है कि इतनी ज्यादा चीजें, पर देखकर ये हैरान हो जाती है क्योंकि वो सब सर्दियों के कपड़े होते हैं, वो भी ज्यादा मोटे मोटे। तो वो उसे कहता है कि जहाँ पर तुम जा रही हो वहाँ पर टेम्परेचर माइनस में चला जाता है, तो तुम तब ये सब कपड़े वगैरह पहनना और अपने आप को गर्म रखना, अपनी ट्रिप को सेफली गुजार कर आना। उसकी ये बात सुनकर उसे देखने लग जाते और पूछते हैं कि तुम्हें ये बात कहाँ से पता लगी? तो वो बताता है कि जिस दिन मैं तुम्हें लेने के लिए गया था उस दिन तुम्हारे कोलीग्स वगैरह से ये बात मुझे पता लग गई थी। तो फिर उसे सॉरी करती है कि मुझे ये बात तुम्हें खुद बतानी चाहिए थी। तो वह कहता है कि कोई बात नहीं, गलती मेरी है, तुम्हें ऐसा लगा होगा कि मैं उन लड़कों में से जो अपनी गर्लफ्रेंड को कभी भी कामयाब होते हुए नहीं देख सकते बल्कि उनसे रोक लेते हैं। तो कहती है कि नहीं ऐसी बात नहीं है। तो वह कहता है कि मैं उन टिपिकल मर्दों जैसी सोच का नहीं हूँ, तुम जो करना चाहते हो कर सकती हो, अपने ड्रीम्स को पूरा कर सकती हो, मुझे कोई इशू नहीं होगा। इसकी इस बात से खुश हो जाते है, उसके हाथ को पकड़ लेती है और थैंक यू कहने लगती है। पर कहती है कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि मैं ये बात योंदो को कैसे बताऊं, उससे दूर कैसे हूँ। योंदो ने ये बात सुन ली थी, वो पीछे से आ जाती है और मॉम को बुलाती है और बताती है कि मैंने आपकी बातें सुन ली है और सैड से उसने फेस बनाया हुआ था। फिर भी कहती है कि आपने मुझे पेंगुइन की पिक्स वगैरह भेजनी है। ये कहकर मॉम के पास आ जाती है और उसके हाथ को पकड़ लेती है और कहती है कि मैं यहाँ पर आपका वेट करूंगी। मॉम भी उसे गोद में बिठाकर हग करती और प्यार कर रही होती है। ये देखकर दानो भी उन दोनों को हग कर लेता और मॉम से कह रहा होता है कि थैंक्स तो मेरी लाइफ में आई, इनकी तो एक हैप्पी फैमिली चल रही थी। और इधर सोक्यो दिखाई जाती है जो लैपटॉप से अपने चैनल को ओपन करके सभी कमेंट्स वगैरह पढ़ी होती है और कमेंट्स के रिप्लाई भी करी होती है कि आप लोगों को मेरी डिश अच्छी लगी, थैंक यू। और हमेशा एक वीडियो के नीचे एक ही कमेंट इसे नजर आता है जो लड़की बीमार होती और खाना नहीं बना पा रही होती, इसका देखा हुआ उस कमेंट को देखकर इसे हर बार समझ नहीं आता कि वो उसे क्या ही रिप्लाई करे। अभी रिप्लाई करती इससे पहले ही विंडो की तरफ से आवाज आती तो फौरन से विंडो ओपन करके देखती है जहाँ पर सियोंग अपनी विंडो में पहले से खड़ा होता है, उसे देखकर खुश हो रही होती है और वो उसे फिर पूछता है कि कहीं बाहर चले, तो कहती है कि हाँ मैं अभी रेडी होती हूँ। अब दोनों बाहर हाथ पकड़ कर जा तो रहे होते तो वह कहता है कि पहले की तरह हम अपनी गलियों में घूमेंगे, तो वह कहती है कि हाँ ठीक है। अब दोनों जब साथ में जा रहे होते हैं तो उनका चाइल्डहुड भी दिखाया जाता है कि इसी तरह हाथ पकड़ कर ही इन्हीं गलियों में भागा करते थे और एक जगह पर जाकर वो अपने पैसों को वेस्ट भी किया करती थी। अब उसी जगह को देखकर इसे वो टाइम भी याद आ रहा होता है और वैसे इन्हें हाई स्कूल का टाइम भी याद आता है जब ये इसे बेबी बेबी कह रही होती, क्योंकि बचपन से ये इसे बेबी बोलती है और ये हमेशा उसकी इस बेबी वाली बात से चिढ़ता होता है और कहता है कि मुझे बेबी मत बोलो। तो कहती है कि नहीं मैं तो बेबी बोलूंगी। फिर कहती है कि चलो ठीक है बेबी नहीं बोलती। फिर ओके में चलते हैं ना सिंगिंग करने के लिए। तो वह कहता है कि नहीं मैं नहीं जाऊंगा, अगर हम दोनों को साथ में एक रूम में किसी ने जाते हुए देख लिया तो पता नहीं क्या ही सोचेंगे, मैं फिर से कोई गलत फहमी किसी के माइंड में नहीं लेकर आना चाहता और अपनी लाइफ को बर्बाद नहीं करना चाहता। तो फिर से ये उसको मारने के लिए उसके पीछे पड़ जाती है। अब इन्हीं चीजों को याद करते हुए दोनों सोक्यो के डैड के रेस्टोरेंट के बाहर पहुंच जाते हैं जो रेनोवेट हो रहा था और अब तक दो हफ्तों में रेनोवेट भी हो चुका था। ये देखकर वो रुक जाती है और सियोंग्यो उससे कहता है कि हमें अंदर जाकर भी देखना चाहिए ना। तो वह कहती है कि नहीं, किसी की जगह हम अंदर कैसे जा सकते हैं। तो वो उसे कहता है कि नहीं नहीं कोई मसला नहीं है, तुम चलो। ये कहकर वो उसको अंदर ले आया था। वो इस जगह को देखकर कहने लगती है कि जब भी मैं डैड के शॉप में आती थी तो वो थोड़ी अजीब सी लगती थी, बट ये जगह बहुत ही ज्यादा अच्छे से बनी हुई है, लगता है जिसने बनवाई है वो रेस्टोरेंट खोलने का सोच रहा है। और पूरी जगह को देख रही होती है, जबकि सियोंग्यो भी उस जगह को देख रहा होता है। वो किचन की तरफ आती है और कहने लगती है कि ये तो बहुत ही ज्यादा कोजी और क्यूट सा किचन है। तो वो उसे बोलता है कि अंदर से भी देख लो ना। तो कहती है कि नहीं, किसी का किचन है तो मैं कैसे जा सकती हूँ। तो वो कहता है कि कोई इशू नहीं है, तुम्हें जाना चाहिए। ये कहकर उसको अंदर भेजता है देखने के लिए और वो भी उस किचन को देखने लगती है। पर जब देख रही होती है तो सियोंग्यो से कहता है कि ये तुम्हारा ही किचन है। वो उसके बाद से पूछती कि क्या मतलब। तो वो कहता है कि ये तुम्हारे लिए बनाया है। तो वो उसे फुल स्टोरी बताता है। जब वो अपने ऑफिस में बैठकर काम कर रहा था, सोक्यो के डैड उसके पास आते और उसे काम करते देखकर कहने लगते हैं कि अगर तुम काम कर रहे हो तो मैं चला जाता हूँ। तो कहते हैं कि नहीं नहीं कोई बात नहीं अंकल आए। वो उसके ऑफिस को देखने लगते हैं क्योंकि वो यहाँ पर पहली बार ही आए थे। वो कहते हैं कि जी जी अंकल अच्छे से देखे, कोई मसला नहीं है, क्या आप यहाँ पर कोई बात करने के लिए आए थे? तो वो कहते हैं कि हाँ हाँ मैं बात करने के लिए आया था। जो मैंने अपनी शॉप को छोड़ा है ना, उस शॉप को मैं रेनोवेट करवाना चाहता हूँ, वो भी अपनी सौकियों के लिए है। तो वो अजीब सी जगह जहाँ पर कोई कस्टमर भी नहीं आता था, पर भी, भी मैं चाहता था कि जब मैं रिटायर हूँ तो अपने बच्चों को कुछ ना कुछ दूँ। अब मेरे पास तो सिर्फ एक शॉप है जो मैं सौकियों को ही देना चाहता हूँ, और वैसे भी वो किचन का शौक रखती है तो मैं उसके लिए वो रेस्टोरेंट बनाना चाहता हूँ, बिल्कुल उसके मुताबिक जैसा वो चाहती है। और मेरे बेटे तुम ही मेरी ये हेल्प कर सकते हो, उसे वो जगह अच्छी तो लगेगी ना, कहीं ये ना हो कि उसे वो जगह अच्छी ना लगे। तो वह कहता है कि नहीं, उसे वो जगह सबसे ज्यादा अच्छी लगेगी, उससे ज्यादा कोई भी अच्छी जगह नहीं लगेगी। उसकी ये बात सुनकर वो कहते हैं कि क्या तुम सच में उस जगह को रेनोवेट करने को तैयार हो? तो वह कहता है कि जी जी मैं कर दूंगा। अब सियोंग्यो इसी काम पर लग जाता और इसी चीज में उसके दो हफ्ते निकल गए थे। उसकी सारी स्टोरी जानने के बाद सोके कहने लगती है कि तुम यहाँ पर बिजी रहते थे। तो वह कहता है कि हाँ मैं हर चीज अपनी नजर में बनवाना चाहता था, मैं नहीं चाहता था कि किसी भी चीज की कमी आए। अब इसकी आंखों में तो आंसू आ जाता है, ये भी इसके पास आ जाता है और कहने लगता है कि तुम यहाँ पर अपनी पसंद की चीजें बना सकते हो, जो भी तुम बनाना चाहो और जिसे भी खिलाना चाहो, लोग आकर यहाँ पर खाएंगे भी तुम्हारी डिशेस। ये तो बहुत ही ज्यादा खुश हो रही होती है, उसे थैंक्स कह रही होती है। तो वह कहता है कि ये तो तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं बल्कि बहुत कुछ करने को तुम्हारे लिए तैयार हूँ। और इधर डोंगजिन जो बैठकर अभी भी पढ़ रहा होता तो उसका बॉस उसके पास आता और एक बेल्ट उसे देते हुए कहता है कि तुम्हें ये अपने पास रखना होगा। तो वह कहता है कि क्या मुझे ये साफ करने के लिए दे रहे हो? तो वह कहते हैं कि नहीं, मुझे पता है कि तुम अपना एग्जाम बहुत अच्छे से कर लोगे और फिर मैंने तुम्हें परमानेंट कर लिया, अब इसको जाकर अपने रूम में अच्छे से लगा देना, इज्जत देना। ये कहकर चले जाते। उनके जाने के बाद कहने लगता है कि मुझे ये स्मेली और अगली थिंग्स चले गए हैं, अगर कुछ करना ही था तो मेरे पैसे ज्यादा कर देते। पर फिर भी उस बेल्ट को लगा कर देखने लगता है। ये देखकर नायोन उसके पास आती है, कहती है कि अच्छा लग रहा था, ये जल्दी से उतार कर अपने पीछे छुपा लेता है और इसे पूछता है कि क्या तुम्हारी बात हो गई थी ट्रेनर को लेकर। तो वह कहती है कि नहीं, मैं यहाँ पर ट्रेनर नहीं रखना चाहती। तो वह कहते हैं कि क्यों, यहाँ की कोई चीज पसंद नहीं आई? तो वह कहती है कि नहीं, तुम अपना एग्जाम पास कर लो, तुम्हें सर्टिफिकेट मिल जाएगा तो तुम्हें तुम्हें अपना ट्रेनर रखूंगी। मैं पहले तुम्हारी क्लाइंट बनना चाहती हूँ क्योंकि उस दिन जैसे तुमने आकर मेरी केयर की थी तो मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम अच्छे ट्रेनर बनोगे। ये बात कहकर थोड़ा शाय फील करते हुए वहाँ से चली जाती है। ये भी उसके पीछे पीछे जाता है कि ये वाली मशीन पर मत करो, ये खराब है, दूसरी वाली पर करो। और सौक्यो सेयोंग्यो दिखाए जाते हैं जो मामा दानों के साथ आकर बैठे होते हैं, पर मॉम तो उन्हें यहीं पर ड्रिंक पिला रही होती कन्वीनियंस स्टोर के बाहर। सौक्यो कहने लगती है कि ये क्या बात है, फेयरवेल पार्टी भी दे रही हो, वो भी इतनी छोटी सी, कोई बड़ी सी पार्टी तो दो। तो वह कहती है कि नहीं, मैं ऐसी पार्टी नहीं देना चाहती, मुझे पता है कि मेरी दोस्त रोने लग जाएगी मेरे जाने की वजह से। पर उसकी बात सुनते ही सौक्यो को तो रोना आ जाता है और मॉम को कहती है कि ओके बाय, तुम यहाँ से जा रही हो। पर फिर मॉम कहने लगती है कि हम चारों की चॉइस तो काफी डिफरेंट है, पर फिर भी हम एक दूसरे के दोस्त अभी तक कैसे हैं। तो वह कहते हैं कि हम हमेशा एक दूसरे के दोस्त रहेंगे, अगर हमारी मॉम्स आपस में दोस्त रह सकती हैं तो। आप दोनों को आकर मॉम हग करती और फिर दोनों कहने लगता है कि अगर ये तुम्हारे सब कुछ है तो मैं कौन हूँ। तो वो उसके पास आकर कहती है कि तुम तो मेरा प्यार हो ना। अब इन दोनों के प्यार को देखकर ये दोनों तो उठकर जाने लगते हैं कि हमारा यहाँ पर बैठना नहीं बनता। बट मॉम उन्हें ये कहकर बिठा लेती है कि मैंने भी तुम लोगों का बहुत प्यार देखा है। ये सुनते ही दोनों चुप करके वापिस से बैठ जाते हैं और फिर साथ में बैठकर ड्रिंक करने लगते हैं। अब मॉम के जाने का टाइम आ चुका था, मॉम सबको बाय कर रही होती है और ये अंदर से भी बात कर रही थी और उसे कहती है कि मैं तुम्हें वहाँ पर पहुँचते साथ ही वीडियो कॉल करूंगी। तो उसकी मॉम कहती है कि याद आए तो मुझे भी वीडियो कॉल कर लेना, मेरी गंदी औलाद। तो कहती है कि हाँ हाँ मॉम आपको भी कॉल करूंगी, वैसे मैं आपको भी भूल सकती हूँ। पर इस बात के बाद भी उसकी मॉम उसे हग करने के लिए अपने पास बुलाती है और मॉम अपनी मॉम को हग करती है और उसकी मॉम उस पर काफी प्राउड फील कर रही होती है और ये अपनी मॉम से कहती है कि आपने कभी भी मेरे ड्रीम्स पूरे करने से मुझे नहीं रोका, जैसा मैं करना चाहती थी आपने मुझे वैसा करने दिया। अब मिलने के बाद मॉम की मॉम योंदो को वहाँ से लेकर जाने लगती है, पर योंदो को बाय करते देखकर मॉम तो रुक ही नहीं पाती, उसके पीछे जाने लगती है कि मैं इसको कैसे छोड़कर जा सकती हूँ, साथ में ले जाऊँ क्या। पर मॉम की मॉम तो उसे घर के अंदर भी नहीं आने देती और डोर भी उसके मुंह पर बंद कर देती है कि तुम्हें आने की जरूरत नहीं है। और फिर दानहो मॉम को छोड़ने के लिए चला जाता है और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।